हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले बहुत सारे शेयर्स को जिनसे जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ भी आज के दिन हम लोगों को देखने को मिली है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट उससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, जैसे कि आज के दिन आप देख सकते हो तीन videos यहाँ पे मैंने अपलोड कर दिए। एक है रिलायंस से रिलेटेड जो Facebook के साथ डील हुई थी, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। उसी के साथ साथ दो शेयर्स के ऊपर आप लोगों ने कड़ी नज़र रखनी है। एंड थर्ड वीडियो था SBI CARD से रिलेटेड, बहुत एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ हम लोगों को वहाँ पे देखने को मिली थी। तो ये ऐसे तीन videos मैंने आपके लिए अपलोड कर दिए। इन द केस नोटिफिकेशन का इश्यू हुआ होगा तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे जाके लिंक के ऊपर क्लिक करके किसी भी वीडियो को देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे अलग-अलग शेयर से जुड़ी हुई फटाफट न्यूज़ कवर कर लेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा शेयर्स है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे शुरुआत करेंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इमामी लिमिटेड। सो इमामी लिमिटेड से रिलेटेड आप लोगों को बताना चाहता हूँ, न्यूज़ तो अच्छी है जो कि है प्रमोटर्स से रिलेटेड। प्रमोटर्स ने यहाँ पे गिरवी रखे हुए शेयर्स यहाँ पे छुड़ा दिए दोस्तों। यस फ्रेंड्स, एंड गिरवी रखे हुए शेयर्स मतलब कितने, कोई छोटी मोटी यहाँ पे नंबर्स नहीं है। अगर नंबर्स की मैं एग्जैक्टली बात करूँ तो अप्रॉक्सीमेटली 96.5 लैक्स तक की गिरवी रखे हुए शेयर्स इमामी के जो प्रमोटर्स है उन्होंने यहाँ पे छुड़ा दिए हैं। तो न्यूज़ तो बहुत ही अच्छी है जो कि हम लोगों ने यहाँ पे देख ली, क्योंकि गिरवी रखे हुए शेयर्स ये कभी भी अच्छी बात नहीं होती एंड खास करके प्रमोटर्स के शेयर्स। तो इस न्यूज़ का फायदा इमामी को ज़रूर हो सकता है जो कि हम लोग आगे देख सकते हैं। तो इमामी से रिलेटेड ये अच्छी न्यूज़ थी जो कि मैंने यहाँ पे कवर कर ली है। तो चलिए थोड़ा सा आगे जाते हैं नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर जिसका नाम है सेल। आप सभी लोगों को पता है सेल से रिलेटेड मैंने बहुत बार वीडियो बनाया कि ये स्टॉक आप लोगों ने कभी खरीदना नहीं चाहिए, ज़्यादा ग्रोथ नज़र नहीं आती। तो फिलहाल सेल की प्रॉब्लम ये हो चुकी है कि कैश कलेक्शन में यहाँ पे रिकॉर्ड गिरावट आ चुकी है। यस दोस्तों, लगभग 52,000 करोड़ तक की उधारी यहाँ पे हम लोगों को सेल में यहाँ पे देखने को मिल सकती है एंड उससे भी ज़्यादा लेवल ये आगे और भी बढ़ सकता है। सो सेल ये कंपनी ऐसी है जो कि मैं हमेशा बोलता हूँ, भेल, गेल, सेल ये ऐसी कंपनी है जहाँ पे आप निवेश करोगे तो जिन्होंने हाई लेवल पे किया वो तो फंस गए, बट अभी भी अगर आप निवेश करोगे तो मिलने वाला रिटर्न, क्योंकि डेड कैट बाउंस तो होता ही है, गिर गिर के कभी ना कभी तो जंप करेगा, तो वो थोड़ा बहुत जंप होएगा, ज़्यादा से ज़्यादा आपको कोई रिटर्न नहीं मिलेगा। इसलिए मैं आप लोगों को अवॉइड करने की सलाह दूंगा। बट न्यूज़ जो थी जो कि नेगेटिव थी इससे रिलेटेड वो यहाँ पे मैंने कवर कर ली है। तो चलिए दोस्तों थोड़ा सा नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं, वो है नेस्ले इंडिया। यस दोस्तों, नेस्ले इंडिया आज के दिन का एक ज़बरदस्त शेयर था, लगभग साढ़े तीन परसेंट की जंप, 592, लगभग 600 पॉइंट की जंप आप ऐसे भी बोल सकते हो। मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था कि आज का दिन तो पूरा रिलायंस ने खा लिया, मतलब पूरे बाजार में अगर आप देखोगे सिर्फ रिलायंस, मीडिया में रिलायंस, सो उसके वजह से कुछ स्टॉक ऐसे थे जिन्होंने अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया बट उनके ऊपर कोई भी हाईलाइट नहीं किया गया था। सो नेस्ले इंडिया बीच में अच्छा खासा गिरा था। अगर मैं आपको चार्ट पैटर्न भी दिखा दूँ आप देख सकते हो अच्छा खासा क्रैश हुआ था हाई लेवल से ही, बट वापस हम लोगों को यहाँ पे उसने जो बढ़ोतरी एक कायम करते हुए देखने को मिली 600 पॉइंट की जंप। एंड इसके पीछे एक ही न्यूज़ है कि येस, इन लोगों को काम करने के लिए यहाँ पे अनुमति मिल चुकी है। फिलहाल आप सभी लोगों को पता है लॉकडाउन की सिचुएशन से हम लोग जा रहे हैं, तो यहाँ पे नेस्ले इंडिया ने वापस परमिशन ली थी, तो उनको कह दिया है कि आप लोग यहाँ पे काम कर सकते हो, 100% काम कर सकते हो। मतलब जितने भी इनके यहाँ पे काम करने से इससे रिलेटेड हम लोग कह सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स है, वहाँ पे हम लोगों को सारे के सारे ओपन होते हुए देखने को मिल सकते हैं। बट वहाँ पे जो नंबर्स रहेंगे वो वहाँ पे कुछ कंडीशनल रह सकते हैं, वहाँ पे हम लोगों को कमतरता आ सकती है। बट बाकी अगर हम लोग बात करें तो जितने भी सामान अभी आप लोगों को नेस्ले के देखने को मिल रहे थे वो वापस आप लोगों को बाजार में कंटिन्यू आते हुए देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे फिलहाल इन लोगों को परमिशन मिल चुकी है। सो इसी के जरिए हम लोग कह सकते हैं न्यूज़ देखिए कितनी ज़बरदस्त होती है, न्यूज़ का इंपैक्ट बहुत ही गजब का होता है, जो कि शेयर को छः सौ पॉइंट्स तक यहाँ पे दौड़ा के लेके जा चुका है। सो नेस्ले इंडिया की अगर हम लोग आज के दिन की भी बात करें तो थोड़ा सा देख लेते हैं कि एनएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे क्या इंपैक्ट रहा। तो 42% तक शेयर में हम लोग को डिलीवरीज उठाते हुए देखने को मिली है। नेस्ले इंडिया की बात अगर हम लोग नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं जिसका नाम है जुबिलेंट लाइफ साइंस, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। एंड ये आज हम लोगों को अपर सर्किट में देखने को मिला है। न्यूज़ यही है, आप सभी लोगों को पता है कि राकेश झुनझुनवाला सर ने यहाँ पे ज़बरदस्त इसमें क्वांटिटी खरीदी हुई है। दो अकाउंट से उन्होंने यहाँ पे क्वांटिटीज़ खरीदी हुई है एंड बहुत ही लाखों का माल यहाँ पे उन्होंने खरीदा हुआ है। बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे हम लोग को क्वांटिटी उन्होंने उठाने के कारण ये स्टॉक एक ज़बरदस्त रैली में आते हुए देखने को मिला, जो कि यहाँ पे अपर सर्किट लग चुका है। मैं वापस कह रहा हूँ, ये न्यूज़ में कवर कर रहा हूँ। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, चलो सेल की न्यूज़ नेगेटिव है उसको शॉर्ट कर लेते, जुबिलेंट लाइफ की न्यूज़ अच्छे है चलो उसको खरीदने की जाती। ऐसा नहीं, ये न्यूज़ में आपको अपडेट रखने की कोशिश कर रहा हूँ। Stock market अगर इतना आसान होता कि अगर नेगेटिव न्यूज़ है तो गिरेगा, पॉजिटिव है तो भागेगा, तो यहाँ पे किसी की ज़रूरत होती ही नहीं। सो बहुत ही कॉशियसली आप लोगों ने यहाँ पे चलना चाहिए, ये वापस मैं आप लोगों को याद दिलाना ज़रूर चाहूँगा। तो चलिए दोस्तों थोड़ा सा और आगे जाएंगे एंड नेक्स्ट स्टॉक आपके सामने यहाँ पे मैं ओपन करूँगा जिसका नाम है कोटक महिंद्रा बैंक। यस दोस्तों, कोटक महिंद्रा बैंक में भी लगभग हम लोग को ढाई परसेंट से ज़्यादा की जंप, तीस पॉइंट की रैली देखने को मिली एंड वो रैली की वजह है मैं आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन करके लेके जाना चाहूँगा, वो है फंड रेजिंग प्लान से रिलेटेड। यस दोस्तों, फंड रेजिंग प्लान से रिलेटेड आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। Kotak bank plans to raise a dollar one billion. अभी डॉलर वन बिलियन मतलब कितना होता है, तो वही हम लोग अगर साइड में जाएंगे तो लगभग साढ़े सात हज़ार करोड़ तक का प्लान यहाँ पे कोटक कर रहा है फंड उठाने से रिलेटेड। एंड बहुत सारे एक्सपर्ट का ये भी मानना है कि कोटक में को ये फंड उठाने के लिए कोई भी दिक्कतें नहीं हो सकती। अभी ये फंड उठाने से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि कोटक यहाँ पे कर सकता है, एफपीओ के द्वारा हो सकता है, क्यूआईपी के द्वारा भी हो सकता है। लगभग 6.5 करोड़ इक्विटी शेयर्स जारी कर जा सकते हैं वाया द बॉन्ड्स ऑल्सो। तो अलग अलग फंड रेजिंग के ये आप लोगों को पता है ऑप्शन होते हैं जो कि यहाँ पे कोटक इस्तेमाल ज़रूर कर सकता है। सो ओवरऑल बताने का मकसद यही है कि कोटक को ये फंडिंग उठाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी 7,500 करोड़ की, जो कि हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। कोटक बैंक एक ऐसा स्टॉक है जो कि बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी लगा के अगर आप खरीद के अपने पोर्टफोलियो में रखोगे तो कोई भी आपको फ्यूचर में दिक्कतें नहीं आ सकती। सो कोटक महिंद्रा बैंक से रिलेटेड अगर हम लोग आज के दिन की परफॉर्मेंस की बात देखें तो थोड़ा सा जूम करके देख लेते हैं, लगभग फोर्टी परसेंट तक की हम लोगों को यहाँ पे डिलीवरीज उठाती हुई देखने को मिल रही है। तो चलिए दोस्तों, कोटक महिंद्रा बैंक के बाद अगर हम लोग नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं जिसका नाम है अशोक लेलैंड। ऑटो सेक्टर का बहुत बड़ा दिग्गज शेयर है। यस, बहुत सारे लोगों के पैसे इसमें अटके हुए हैं। यस, मेरा भी शेयर अगर मैं बात करूँ, मेरे भी इसमें इन्वेस्टमेंट है जो कि हम लोग कह सकते हैं बहुत पुराने समय से यहाँ पे होल्ड करके रखे हुए, बट ऑटो सेक्टर में आने वाली मंदी, उसी के साथ साथ बहुत सारी जो गवर्नमेंट्स ने चीज़ें चेंज की गई थी उसके वजह से ऑटो सेक्टर में होने वाला बदलाव एंड फिलहाल का जो कोरोना वायरस का इम्पैक्ट, उसके वजह से बहुत सारे ऑटो सेक्टर के शेयर हम लोगों को बहुत ही ज़्यादा पिटते हुए देखने को मिल रहे हैं। फिलहाल अशोक लेलैंड की बात करें, आज तो ढाई परसेंट हम लोगों को अप देखने को मिला था। सो अशोक लेलैंड से रिलेटेड वापस कहना चाहूँगा, यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिल रहा है जे एम फाइनेंशियल्स ने अशोक लेलैंड को कहा है कि आप बाय करके चल सकते हैं with the target price of seventy. उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं, इनके ग्लोबल्स ने भी ये कहा है कि 76 के टारगेट के साथ आप अशोक लेलैंड को बाय करके चल सकते हो। एंड अगर हम लोग अशोक लेलैंड से रिलेटेड बात देखें तो एक पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिल रही है कि Ashok Leyland get a permission to resume the operation, जहाँ पे तीन जगह पे उनको ऑपरेशन ओपन करने की यहाँ पे अनुमति मिल चुकी है। सो फिलहाल के लिए यही न्यूज़ बहुत ही अच्छी होती है, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से काम नहीं करोगे तो आप आगे आपका बिजनेस कैसे बढ़ेगा। सो यहाँ पे फिलहाल जो आपका ऑपरेशन होता है उसको ही अगर परमिशन मिल जाती है रिज्यूम करना, वापस काम स्टार्ट करना, तो ये एक अच्छी खासी न्यूज़ ज़रूर साबित होती है। सो इस न्यूज़ को भी आप लोगों ने स्टडी करना चाहिए। वापस कह रहा हूँ, ज़्यादा डायरेक्टली उसके ऊपर इंपैक्ट मत कर लेना, बहुत सारे अलग अलग फैक्टर्स होते हैं, वो भी आप लोगों ने ज़रूर चेक करना चाहिए। बट न्यूज़ अच्छी है जो कि अशोक लेलैंड से रिलेटेड देखने को मिल रही है। उसके बाद अगर हम लोग किसी इंडिविजुअल स्टॉक के ऊपर आएंगे तो वो है रिलायंस इंडस्ट्री। हालांकि मैंने पूरा डिटेल वीडियो बना दिया है रिलायंस इंडस्ट्री के ऊपर, बट फिर भी आज के दिन का तो सितारा था, आप ऐसे भी बोल सकते हो, दस परसेंट के आसपास की रैली। एंड रीज़न एक ही था कि फेसबुक के साथ उनकी जो डील होने वाली थी, वो चर्चा थी, वो आज हम लोग को हकीकत में देखने को मिली थी। उसी के साथ साथ फेसबुक ने ये भी कहा ये पार्टनरशिप सिर्फ इसी सीमित तक नहीं रहने वाली है, ये पार्टनरशिप और भी आगे जाके बहुत सारे बड़े-बड़े उनके जो ई कॉमर्स के प्लान्स है उनको वो यहाँ पे सक्सेसफुली आगे बढ़ा सकती है। सो ऐसी चीज़ें हम लोग कह सकते हैं कि जिसके वजह से पूरे विश्व में आज यहाँ पे रिलायंस एंड फेसबुक के डील का बात हो रहा था। सो बहुत ही गजब का शेयर है। अभी हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे लोगों ने इसको सत्रह सौ तक का टारगेट दे दिया है, बट उसके लिए एक साल होल्ड करना पड़ सकता है। उसके बाद अब हम लोग आ सकते हैं आलोक इंडस्ट्री के ऊपर। बहुत सारे लोगों का वही सवाल है, सर रिलायंस इंडस्ट्री के लिए बहुत ही अच्छी खासी न्यूज़ आई, क्या आलोक इंडस्ट्री का इसका ऊपर कोई पॉजिटिव इंपैक्ट रहेगा? तो दोस्तों वापस कहना चाहूँगा कि आलोक इंडस्ट्री एक पेनी स्टॉक है। यहाँ पे अगर आप निवेश करना चाहोगे तो आप निवेश करना चाहोगे मतलब सीखने के लिए कर सकते हो। हंड्रेड रुपीज़, चलो मैक्सिमम पचास हंड्रेड रुपीज़, उसके बियॉन्ड मत जाना, क्योंकि ये सब लक के ऊपर डिपेंड करता है, ये पेनी स्टॉक चलेंगे नहीं चलेंगे, किसी को कोई गारंटी नहीं होती है। तो वापस कह रहा हूँ, बहुत सारे लोगों ने कमेंट सेक्शन में ऐसे सवाल पूछे थे कि रिलायंस इंडस्ट्री की अच्छी खासी न्यूज़ आलोक इंडस्ट्री को ज़बरदस्त फायदा पहुंचाएगी, तो क्या मैं इसमें दस हज़ार निवेश कर सकता हूँ? बिल्कुल भी नहीं। वापस मैं कह रहा हूँ, आप लोग सिर्फ सौ रुपया तो डाल के देख लीजिए एंड चेक कीजिए कि एक महीने के बाद आपका सौ रुपया कितना बनता है, तो इससे आप लोगों को अंदाज़ा आ जाएगा। डायरेक्टली टेन थाउजेंड डालना जो मतलब ये एक सिंबल होता है कि बहुत सारे लोगों को Stock Market में यही गलतफहमी होती है।
कि उनके पास नॉलेज नहीं होता है, बहुत ही कम नॉलेज होता है एंड इनके वजह से उनको बहुत ज़बरदस्त लॉस होता है। तो वापस कह रहा हूँ दोस्तों कि जिन लोगों ने मुझे सवाल पूछा था, अगर आपको सीखना ही है तो आप दस रुपये के साथ भी एक शेयर खरीद सकते हो, आप पचास रुपये के साथ भी चल सकते हो, आप सौ रुपया उसके ऊपर मत जाना। आप लोग एक बार मॉनिटर तो कर लो ये शेयर कहाँ तक जाता है। छः रुपये का शेयर है इसलिए मैं दस हज़ार लगा दूंगा तो मुझे बहुत सारी क्वान्टिटीज़ मिलेगी। तो वापस कह रहा हूँ ऐसा कचरा जमा नहीं करना है दोस्तों, उसका नुकसान आप ही को हो सकता है। सो यही कहना चाहूँगा, आलोक इंडस्ट्री में आप लोगों ने फिलहाल कोई निवेश नहीं करना चाहिए एंड करना है तो सिर्फ सौ रुपये के आसपास आप कर सकते हो। उसके बाद रुचि सोया, ये दो स्टॉक से रिलेटेड हमेशा मुझे पूछा जाता है, सर रुचि सोया तो अभी भागते ही चला जा रहा है, यहाँ पे पकड़ने को ही नहीं हो रहा है। तो वापस कह रहा हूँ दोस्तों, रुचि सोया से रिलेटेड जो पुरानी कंपनी थी वो कर्जे में डूब चुकी थी। अदानी विलमार ने कोशिश किया था खरीदने के लिए, बट वहाँ पे आईबीसी कोड के द्वारा रामदेव जी बाबा जो उनकी पतंजलि, उस कंपनी को ये कंपनी मिल चुकी है। एंड वापस कहना चाहता हूँ, जो पुराने शेयर होल्डर्स है उनको कोई लॉटरी नहीं लगी है, उनके शेयर्स हम लोगों को देखने को मिले। जो पुराने शेयर्स थे वो वहाँ पे स्वैप हो चुके हैं, तो उनके बहुत सारे नंबर्स हम लोगों को कट होते हुए देखने को मिले हैं। सो ये ज़रूर बात आप लोगों ने ध्यान में रखनी चाहिए। यहाँ पे आप लोगों ने कोई भी बाइंग करने के लिए नहीं जाना है, वैसे तो मिलेगा ही नहीं, अपर सर्किट लग रहा है एंड अगर मिलेगा जब लोअर सर्किट होगा तभी मिलेगा। सो सिर्फ इन दोनों शेयर को आप लोगों ने छोड़ देना है, यहाँ पे कोई भी आप लोगों ने स्टंट फिलहाल नहीं करना है। तो चलिए दोस्तों थोड़ा सा नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं, फटाफट कवर कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा स्टॉक है जो कि है Larsen and Toubro. Yes, L N T बहुत बड़ा दिग्गज स्टॉक है, बीच में मैं आप लोगों को वीडियो बना के भी बताया था, 700 पे हम लोगों ने इसको लगभग बाय किया था, 945 के आसपास आया था। मैंने कहा था प्रॉफिट बुक आप कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सो जिन लोगों ने किया होगा तो बहुत अच्छा खासा आपको पैसा मिला होगा। सो वापस अभी एल एन टी की अगर हम लोग बात करें नीचे जाके, तो इनको यहाँ पे एक कॉन्ट्रैक्ट मिल चुका है। L N T win the contract for an its building and factories business. So contract से रिलेटेड मैं बात करूँ तो ये एल एन टी से कोई बढ़िया कंपनी हो ही नहीं सकती, इतने ज़बरदस्त कॉन्ट्रैक्ट इन लोगों को मिलते ही रहते। बट वापस कह रहा हूँ स्टॉक में खरीदारी अभी वापस करना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। सो जिन लोगों ने प्रॉफिट बुक किया है अभी इंतजार करो, वापस स्टॉक नीचे आ जाएगा तो आप चाहो तो यहाँ पे वापस खरीदारी कर सकते हो। सो एल एन टी के बाद अगर हम लोग नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं जिसका नाम है I R C T C, बहुत दिनों के बाद ये लाल निशान में देखने को मिल रहा है। ये भाग इसी रहा था, मैंने डिटेल में वीडियो बना दिया था जहाँ पे एक ही पॉसिबिलिटी बताई जा रही है कि आईआरसीटीसी इसीलिए भाग रहा है क्योंकि इनके क्वार्टर फोर के रिजल्ट बहुत शानदार आएंगे, तो ये ऑलरेडी अपने आप को फैक्टरिंग कर रहा है। बट ये सच है या झूठ है ये किसी को भी नहीं पता है, ये सब एक परसेप्शन सब लोग सामने पेश कर रहे हैं। सो फिलहाल आईआरसीटीसी हम लोग को लाल निशान में बहुत टाइम के बाद देखने को मिला है। क्या ये वापस नीचे आएगा ये तो बाजार ही डिसाइड करेगा। तो फिलहाल हम लोगों को यहाँ पे बाजार में आईआरसीटीसी को मॉनिटरी करना है। अगर कल के दिन की बात करें तो कल है ट्वेंटी थर्ड अप्रैल एंड आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सात कंपनी के लगभग रिजल्ट आने वाले, जिसमें से मैंने बताया आपको ब्रिटानिया इंडस्ट्री एंड इंफ्राटेल, ये दो कंपनी निफ्टी फिफ्टी में आती है, इनके ऊपर आप लोगों ने कड़ी नजर रखनी है। उसी के साथ साथ TV eighteen broadcast, network eighteen, Hathway जैसी कंपनियां, इनके भी रिजल्ट कल हम लोगों को देखने को मिलने वाले हैं। अगर हम लोग थोड़ा सा और आगे जाए एंड इंपॉर्टेंट डेटा की बात करें तो फॉरेन निवेशक, यस दोस्तों, F I S and F P S twenty second April का डेटा अगर आप लोग देखोगे तो नेट सेलिंग वापस हो चुकी है तेरह छब्बीस करोड़ की। तो बाजार यहाँ पे भाग रहा है। तो आज के दिन की अगर मैं बात करूँ बाजार भागा है तो इसका सबसे बड़ा वजह ही था रिलायंस इंडस्ट्री। इतनी ज़बरदस्त उसने पुश मारा है बाजार को, क्योंकि सबसे ज़्यादा वेटेज की अगर हम लोग बात करें टॉप फाइव टॉप थ्री कंपनियां, उसमें रिलायंस इंडस्ट्री का भी नाम आता है। बट अगर हम लोग बात करें फॉरेन निवेशक यहाँ पे कंसिस्टेंटली पैसा निकालते ही जा रहे हैं, जो कि हमारे इंडियन मार्केट के लिए बहुत ही खतरनाक है एंड कभी भी हमको मार्केट में ज़ोरदार गिरावट देखने को मिल भी सकती है। उसी के साथ साथ थोड़ा सा हम लोग और आगे जाएंगे, जो कि है F L India. Sir F L India को हम लोगों ने 950 में बाय किया था, अभी प्रॉफिट बुकिंग कर ली, क्या वापस रीबाय कर सकते हैं? तो फिलहाल अभी रिबाय नहीं करना है, वापस इसको नीचे आने दो, लोअर सर्किट लगने दो, तब हम लोग सोच लेंगे। सो फिलहाल प्रॉफिट है उसको आप अपने हिसाब यहाँ पे रख सकते हो। सो एफ एल इंडिया के बाद अगर हम लोग नेक्स्ट यहाँ पे आ जाएंगे तो इंपॉर्टेंट है डो जोन्स को देखने के लिए। यस, यहाँ पे मैं थोड़ा सा रिफ्रेश कर लेता हूँ, डो जोन्स को चेकआउट कर लेंगे एंड आप देख सकते हैं डो जोन्स तो फिलहाल हम लोगों को दस बजकर सात मिनट पे हरे निशान में देखने को मिल रहा है, दो परसेंट के आसपास रैली देखने को मिल रही है। सो हमारे इंडियन मार्केट के लिए थोड़ा सा सेंटीमेंट पॉजिटिव हो सकता है। तो उसी के साथ साथ अगर हम लोग नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर आ जाते हैं जो है आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक में बहुत सारे लोग यही पूछ रहे हैं क्या हम लोग इसको बेच के चले जाए। वापस कह रहा हूँ, न्यूज़ डेफिनेटली बुरी थी, डॉलर हंड्रेड बिलियन तक हम लोगों को यहाँ पे नुकसान देखने को मिल रहा था, जस्ट बिकॉज ऑफ ना ऑयल के प्राइजेस हम लोगों को यहाँ पे टैंक होते हुए देखने को मिले। सो इसके वजह से कंपनीज के एनपीएस में बहुत बढ़ोतरी हो सकती है। बट स्टिल मैं कहना चाहूँगा बैंकिंग बिजनेस में एनपीए ये हमेशा बढ़ते रहते हैं, ये सारी चीज़ें बिजनेस का पार्ट ही होती है। बैंक फिलहाल तो बुरा नहीं है, तो यही कहना चाहूँगा आप लोगों ने यहाँ पे कोई भी लॉस में इस स्टॉक को एग्जिट नहीं करना चाहिए। अगर ये स्टॉक बहुत ही नीचे आ जाता है तो मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों ने यहाँ पे एवरेज भी कर दोगे तो वहाँ पे कोई भी गलत बात नहीं हो सकती। सो बैंक बिल्कुल भी ख़राब नहीं है, ये बात आप लोगों ने ज़रूर याद रखनी चाहिए। सो दोस्तों उसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करने वाले एवेन्यू सुपरमार्ट डीमार्ट से रिलेटेड। बहुत सारे लोग यही क्वेरी पूछ रहे हैं, सर अभी ये शेयर नीचे कब आएगा, क्योंकि हम लोगों ने पोजिशनल ट्रेडिंग करके यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट जरूर कमा लिया बीस हज़ार के आसपास, बट वापस अभी हम लोगों को ऐसे प्रॉफिट कमाना है। तो मैं वापस कहना चाहूँगा इसके लिए बाजार का टूटना बहुत इंपॉर्टेंट है। डीमार्ट का इंडिविजुअली क्रैश होना बहुत ही टफ सिचुएशन है, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि डीमार्ट अभी भी लॉकडाउन की स्थिति में ऑपरेट कर रहा है। सो ये पॉसिबल तभी होगा जब बाजार में हम लोग को ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिलेगी एंड अगर वो गिरावट मिलती है तो उसका अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा आप लोगों ने मिस नहीं करना चाहिए, जो कि मैंने आप लोगों को पुराने वीडियो में बता दिया। हंड्रेड का गैप के हिसाब से आप लोगों ने कंसिस्टेंटली बाइंग जारी रखनी है। एंड अगर आखिरी शेयर की बात करें तो येस, SBI card से रिलेटेड डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी बता दिया, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। बैंक ऑफ अमेरिका बीओए ने यहाँ पे बहुत बड़ा टारगेट दिया है SBI card से रिलेटेड एंड कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स भी सामने रखिए। सो वो वाला वीडियो देखना है तो आपके सामने स्क्रीन के ऊपर फ्लैश होता रहेगा, तो आप जाके देख सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting in our next video. तब तक के लिए बाय बाय।